BBCN News, बात आपकी, खबर हमारी सासनी के गाउं बरसे में विधुत विभाग की लापरवाही से कक्षा चार में पढ़ने वाले बारह वर्षिय किशोर रितिक पुत्र दिनेश की खेत में गिरे एल्टी लाइन के तार से चिपक कर मौत हो गई परिवार में कोहरा मचा, 17 अप्रेल की शाम तेज वारिस के कारण एल्टी लाइन का तार तूट कर गिर गया था रामीमों का आरोप है कि विधुत विभाग के अधिका, प्रियों से शिकायत की समस्या का निराकरण नहीं हुआ गुरुबार की शाम रितिक बरसी काटने गया तो तूटे पड़े तार में सप्लाई चालू थी जिससे रितिक की मौत हो गई करा तार तूटा हो पड़ा वगादा है काव का लेकिन अभी तक अभी तक साही करने नहीं आए ना इसलिए गटना हुए यह कहना चाहरा है न तो कौन जो कि लाजम पड़ता रहा है बच्चे तो यह इसकी पिता क्या करते है अब शेट करते हैं जिसमें बर्से गाउ में बारilan रखी किशोर की मौथ कर्फ नुट करते है एक यह गे आ रख तूटा बढ़ा होने से भी चौतना देने के बवजूत लेकिन अभी तक कि अपर बाद के लापर बाएग को सही नहीं गया, इसकी बज़े से बारा रहा वर्षी कि शोर की मौन, साषणी के लिए भीशन देऊ ZEMEX International School was established in the year 2012 under the ages of Aum Sarnak Babu educational trust to cater to the educational needs of Khaidras. It aims to promote a system of integral education in a congenial environment. The beginning of Siemens International School dates back to March 2012 when the first admission was done in nursery. School is committed to provide quality education and making global citizens of our country. School highlights exploratory teaching-learning methodology, playgrounds and well-kept lawns with ample opportunities for students to participate in games. We have science laboratory, maths lab, computer lab and the architecture of the school is well designed. The classes are spacious and well-ventilated.